Hello friends, welcome to our YouTube channel. मैं हूं शिवांश द्विवेदी। आज के इस वीडियो में हम DFCCIL के CBT first stage का जो एग्ज़ाम आपका होने वाला है, इसके सिलेबस, क्या-क्या टॉपिक्स आपको इसमें पढ़ने होंगे, साथ ही साथ आप किन बुक्स को फॉलो करें और कहां से अपनी तैयारी करें, इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि जो आपका CBT first stage का एग्ज़ाम होने वाला है वो सभी पोस्ट के लिए होने वाला है, चाहे आपने एग्जीक्यूटिव की कोई भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, चाहे आपने Junior Excutive की किसी भी पोस्ट पर अप्लाई किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ऐसा ऑफिशियल नोटिफिकेशन में बताया गया है कि CBT first stage का जो एग्ज़ाम है वो सभी के लिए होने वाला है और ये एग्ज़ाम आपका स्क्रीनिंग टाइप का एग्ज़ाम होने वाला है। अब जो CBT first stage का एग्ज़ाम है, चाहे वो किसी भी पोस्ट के लिए हो, वो सभी के लिए एक जैसा सिलेबस है। उसमें आपके जो क्वेश्चन के पेपर आने वाले हैं, जो लेवल आने वाला है, वो सभी के लिए एक जैसा रहने वाला है। यहाँ पर हम स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन को थोड़ा सा समझ लेते हैं। या आप देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में बताया गया है कि आपका दो स्टेज में जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट होगा, जिसमें सबसे पहले आपका फर्स्ट स्टेज का सीबीटी होगा और फर्स्ट स्टेज की सीबीटी में आपका यहाँ पर वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग भी होने वाली है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा कि जो आपकी नेगेटिव मार्किंग है यहाँ पर वन फोर्थ की होने वाली है। इसके बाद जो आपका सीबीटी टू स्टेज का एग्ज़ाम होगा, जिसको हम सेकंड स्टेज सीबीटी कह सकते हैं, उसमें जो भी बच्चे सीबीटी फर्स्ट में शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे उसके 20 गुना कैंडिडेट जो है सीबीटी टू के लिए एलिजिबल होंगे। ये साफ-साफ यहाँ पर नोटिफिकेशन में दिखाया गया है। उसके बाद जो ऑपरेशन एंड बीडी की पोस्ट है, एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन एंड बीडी की पोस्ट है, जो कि स्टेशन मास्टर की पोस्ट के बराबर होती है, उसमें आपका साइको टेस्ट भी होता है। तो जो भी बच्चे C B T two, C B T two में क्वालिफाई करेंगे उसके 8 गुना कैंडिडेट को यहाँ पर साइको टेस्ट के लिए भेजा जाएगा। और इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जो कि वन रेशियो वन के अंतर्गत आपको वहाँ पर डॉक्यूमेंट के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ पर हमने स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन के जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे वो आपको डिस्कस करके बता दिए हैं। तो अब बात करते हैं हम कि जो आपका सीबीटी फर्स्ट स्टेज का एग्ज़ाम होगा, सबसे पहले उसको तो हम ये जान लेते हैं कि इसमें आपके कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो 100 यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके लिए आपको 90 मिनट का टाइम दिया जाएगा। इस बात का भी आपको ध्यान रखना होगा। और इसके साथ साथ इसमें वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग भी होने वाली है। सबसे पहले तो ये तीन पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। अब यहाँ पर जो आप सिलेबस देख पा रहे हैं, तो इसमें आपके सिलेबस में 5 सब्जेक्ट पूछे जाएंगे। पहले मैथमेटिक्स पूछा जाएगा, इसके बाद यहाँ पर जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा, इसके अलावा यहाँ पर जनरल साइंस आएगी, इसके अलावा यहाँ पर लॉजिकल रीजनिंग या फिर उसको आप जनरल इंटेलिजेंस कह सकते हैं। और इसके साथ साथ इसमें एक एडिशनल सब्जेक्ट होता है जो कि है नॉलेज अबाउट रेलवेज DFCCIL।
यानी कि आपका जो फिफ्थ नंबर का सब्जेक्ट है यहाँ से आपके 10 क्वेश्चन। अब मैथ से यहाँ पर 30 क्वेश्चन होंगे और रीजनिंग से भी यहाँ पर 30 क्वेश्चन होंगे। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर वेटेज के आधार पर अगर देखें तो दो सब्जेक्ट का सबसे ज़्यादा वेटेज है, मैथ का और रीजनिंग का। यहाँ पर मैथ और रीजनिंग इन दोनों को मिला दिया जाए तो मैथ और रीजनिंग से ही यहाँ पर 60 क्वेश्चन आपके पूछे जाने हैं। तो सबसे पहले तो आपका यही काम होना चाहिए कि आपकी मैथ और रीजनिंग काफ़ी अच्छे तरीके से स्ट्रांग होनी चाहिए। इसके बाद आपको इनकी प्रैक्टिस भी अच्छी आनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो टाइम मिलेगा वो आपको 90 मिनट का ही टाइम मिलेगा और 90 मिनट के टाइम में आपको 100 क्वेश्चन करने होंगे, जिनमें से 60 क्वेश्चन तो मैथ रीजनिंग के ही होने वाले हैं, जो कि कई बार ऐसे मैथ रीजनिंग के क्वेश्चन आ जाते हैं जो कि बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं। अगर हम मैथ की बात करें तो वो तो फिर भी आपसे प्रैक्टिस से हो जाएगी। रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में भी अब इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइम लेते हैं। वो देखने में लगता है कि चलो रीजनिंग है, ये तो सभी से बन जाती है, लेकिन अगर आपने प्रैक्टिस अच्छे से नहीं की तो रीजनिंग ही आपको वहाँ पर फंसा सकती है, क्योंकि अब रीजनिंग में सिटिंग अरेंजमेंट इस तरीके से जो आपके क्वेश्चन है, मिसिंग नंबर हो गए, इस तरीके के काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं और ये काफ़ी ज़्यादा टाइम लेते हैं। तो आपको बहुत ही प्रॉपर तरीके से मैथ और रीजनिंग की प्रैक्टिस भी करनी होगी। यहाँ पर हम डिटेल से टॉपिक भी डिस्कस करेंगे कि आपको कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने होंगे और कहाँ से इनकी तैयारी करनी होगी, वो भी हम आगे चल के डिस्कस कर लेंगे। इसके बाद आपकी जनरल अवेयरनेस है और जनरल साइंस है। तो जनरल अवेयरनेस और जनरल साइंस है, सबसे पहले हम जनरल अवेयरनेस के लिए बात कर लेते हैं। तो जनरल अवेयरनेस के यहाँ पर 15 क्वेश्चन पूछे जाने हैं। अब इन 15 क्वेश्चन में से अगर हम बात करें तो करंट अफेयर के भी कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जनरल अवेयरनेस के 15 क्वेश्चन में से अगर हम करंट अफेयर की बात करें, करंट अफेयर जो आपकी पूछी जाएगी वो मिनिमम करंट अफेयर के 3 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मैक्सिमम से मैक्सिमम यहाँ पर करंट अफेयर के 5 से 6 क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। लेकिन कम से कम तो आपके 3 क्वेश्चन आने ही आने हैं करंट अफेयर के, और ज़्यादा से ज़्यादा आपके 5-6 भी हो सकते हैं, बाकी और भी ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन एक अनुमान के मुताबिक है, जिस प्रकार से पिछली ईयर जो एग्जाम DFCCIL ने कंडक्ट करवाए हैं उसके आधार पर मैंने एनालिसिस के आधार पर यह पाया है कि करंट अफेयर के 3 से लेकर के 5 क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। अब आपकी बात करें करंट अफेयर आपको कहाँ से तैयार करना है, तो करंट अफेयर के लिए सबसे बेहतर सॉल्यूशन होता है एक स्पीडी की बुक आती है, स्पीडी की करंट अफेयर की ईयरली बुक आती है। तो आप स्पीडी की करंट अफेयर की बुक ले लें और ये एक साल की जो बुक होगी, जैसे कि आपका एग्जाम होगा अगस्त में, तो एक साल वाली वो बुक ले लें, और जो बीच में आपका अभी करंट अफेयर चल रहा है, जैसे कि मई है, बीच में जून आएगा, जुलाई आएगा, तो इन दो डेट, अ, महीने के जो करंट अफेयर है वो भी आप ज़रूर अच्छे से कवर करें, क्योंकि बहुत नियरेस्ट करंट अफेयर भी पूछ लिए जाते हैं। तो आपको ये एक साल का प्रॉपर करंट अफेयर अच्छे से आना चाहिए।
अगर आप स्पीडी से कवर करते हैं तो आपके जो करंट अफेयर, अगर पाँच क्वेश्चन करंट अफेयर से पूछे जाते हैं तो लगभग चार क्वेश्चन आपसे ज़रूर बन जाएंगे, क्योंकि स्पीडी में काफ़ी चीज़ें कवर होती हैं और बहुत सारे लोग उसको फॉलो भी करते हैं। मैंने भी फॉलो की हुई थी तो लगभग स्पीडी मुझे अच्छी लगी है, तो आप इस तरीके से स्पीडी ले सकते हैं। बाकी और भी मार्केट में बुक्स हैं तो उनसे भी आप देख सकते हैं। अगर आपने किसी और बुक से पढ़ा है, आपको लगता है कि ये बुक भी अच्छी है तो आप उस पर भी जा सकते हैं। लेकिन मैंने स्पीडी से पढ़ा है तो मैं आपको स्पीडी से बता रहा हूँ कि हाँ ठीक है, स्पीडी आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि आपके अगर पंद्रह में से तीन से पाँच क्वेश्चन करंट अफेयर के आ गए तो बाकी बचे हुए क्वेश्चन होंगे जो कि हिस्ट्री होगी, ज्योग्राफी होगी, पॉलिटी होगी, इसके अलावा आपके आ, बाकी चीज़ें इकोनॉमिक्स भी हो जाएगी। तो यहाँ पर हर एक सब्जेक्ट से लगभग तीन से चार, तीन से चार इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो कई लोगों को हिस्ट्री अच्छे से बनती है, कई लोगों को पॉलिटी अच्छे से बनती है, कई लोगों को इकोनॉमिक्स इस तरीके से अच्छे से बनती है। तो जो भी आपको सब्जेक्ट अच्छे से बनते हैं उनको आप कवर कर लीजिएगा। बाकी इनके लिए तो बेहतर यही होगा कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखें, क्योंकि वही क्वेश्चन यहाँ पर रिपीटेड होते रहते हैं। ज़्यादा जनरल अवेयरनेस में अगर आप फोकस कर सकते हैं, अगर करना चाहें तो, हालांकि सी बी टी टू में भी जनरल अवेयरनेस है तो इसके लिए भी आपके लिए ज़रूरी हो जाता है कि जनरल जनरल अवेयरनेस आपको पढ़ना ही होगा। पर प्रीवियस ईयर पे ज़्यादा फोकस करेंगे तो वो आपको एक सबसे पहले तो आपको ये पता चलेगा कि कहाँ से क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, उसके बाद आप फिर वहाँ पर अपनी थ्योरी को कवर कर सकते हैं। अब बात करने कर लेते हैं जनरल साइंस की। तो यहाँ पर जनरल साइंस का भी वेटेज अच्छा खासा है, पंद्रह मार्क्स के यहाँ पर क्वेश्चन है जनरल साइंस से, और सी बी टी टू में भी आपके जनरल साइंस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो कुछ सब्जेक्ट तो आपके ऐसे हो जाएंगे जो अभी भी तैयार हो जाएंगे और सी बी टी टू के लिए भी काम आने वाले हैं। तो यहाँ पर जनरल साइंस जो होगी वो अगर आप एन सी ई आर टी से करें, एन सी ई आर टी, इस तरीके से एन सी ई आर टी की सरकारी बुक आती है जो कि नाइन्थ और टेंथ की एन सी ई आर टी होती है, उसको अगर आप पढ़ लेते हैं, उसके जो एग्जाम्पलर है उसके क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, उसमें जो एज इट इज आपके फैक्ट दिए हुए हैं वो चीज़ें अगर आप कर लेते हैं तो आपकी साइंस आराम से कवर हो जाएगी और आप साइंस में आराम से दस से बारह नंबर तक ईजीली ला पाएंगे। तो कोशिश करें कि आप एन सी ई आर टी को ही पढ़ें जो सरकारी बुक है। बाकी मार्केट में समराइज बुक भी आती हैं तो उन पे अगर आप ज़्यादा ध्यान ना दें बल्कि सरकारी बुक को ध्यान में रख के पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर होगा, ये आपको ज़्यादा बेनिफिट करेंगी। तो जनरल साइंस इस प्रकार से। अब यहाँ पर अगर रीजनिंग की बात करें तो मैं अभी रीजनिंग के आपके टॉपिक्स बताऊंगा, मैथ के टॉपिक्स भी बताऊंगा, रीजनिंग के टॉपिक्स भी बताऊंगा। इसके अलावा हम जनरल अवेयरनेस की भी टॉपिक्स की बात करेंगे, क्या क्या आपको पढ़ना है। लास्ट यहाँ पर आता है आपका नॉलेज अबाउट रेलवेज DFCCIL। तो यहाँ पर दस क्वेश्चन आएंगे आपके। तो रेलवे का जो नॉलेज है वो आपको पता होना चाहिए कि कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, क्या क्या इसके जोन हैं, कौन कौन से हेडक्वार्टर्स होते हैं, क्या क्या कुछ इंपॉर्टेंट बीच में घटनाएं हुई। बाकी कुछ रेलवे की स्पेशल ट्रेन भी चली, जैसे किसान रेल ट्रेन चलती है, जो पहली कब से शुरुआत हुई थी, सौवीं कब से शुरुआत हुई थी, कहाँ से कहाँ तक चली थी, वंदे भारत पहली ट्रेन कहाँ से चली, कहाँ कब से यहाँ पर बनना शुरू हुई, जितनी भी वर्कशॉप होती हैं रेलवे की कुछ इंपॉर्टेंट जैसे आईसीएफ है, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो कि चेन्नई में है, वहाँ पर ये वंदे भारत का निर्माण होता है, वो चीज़ें आपको पढ़नी होंगी। इसके अलावा जो कपूरथला में रेल कारखाना है डिब्बों का, वो आपको पढ़ना होगा। जितनी बड़ी वर्कशॉप है जो जहाँ पर ज़्यादा चीज़ें बनती हैं, जैसे चितरंजन लोकोमोटिव्स है जो कि बनारस में है, वहाँ पर डीजल इंजन वगैरह जो होते हैं उनका वर्कशॉप काम होता है, वहाँ पर इंजन बनते हैं। ये चीज़ें आपको यहाँ पर पढ़नी होगी। हालांकि जो आपका ये नॉलेज अबाउट रेलवे और DFCCIL है, इसके लिए मैं एक जो नोट्स है वो प्रॉपर नोट्स बना रहा हूँ आपके लिए, तो मुझे लगभग यहाँ पर 15 से 20 दिन का टाइम लगेगा। वो मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा, हैंड रिटन नोट्स होंगे, उससे अगर आप कवर कर लेंगे तो ईजिली आपके जो 10 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे वो बिल्कुल कवर हो जाएंगे। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मैं अभी एनालिसिस कर रहा हूँ कि कहाँ से क्या चीज़ें पूछी जा रही हैं, उन सबको एनालिसिस के आधार पर मैं आपके लिए नोट्स लेकर के आऊँगा, तो वो चीज़ें आपकी यहाँ से कवर हो जाएंगी। इसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो 10 नंबर का आपका ये पूछा जाएगा, इसमें से 8 क्वेश्चन आपको ईजिली बन जाएंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो अब यहाँ पर हम ये बात कर लेते हैं कि अभी तो हमने सब्जेक्ट की बात की, तो आपने सब्जेक्ट में देखा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट पूछे जाएंगे। अब यहाँ पर कौन से सब्जेक्ट से क्या-क्या टॉपिक्स आपके पूछे जा सकते हैं या पूछे जाते हैं, वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। हालांकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ये सब कुछ नहीं बताया है कि कहाँ से क्या चीज़ें पूछा जाएंगी, लेकिन प्रीवियस ईयर में जो एग्ज़ाम हुए हैं उनको एनालिसिस किया है। बाकी मैंने बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पर एनालिसिस करने के बाद जिस प्रकार से रेलवे के एग्ज़ाम में पैटर्न होता है, जो वहाँ पर रेलवे के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, लगभग यहाँ पर भी वैसी ही चीज़ें मुझे देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर अगर हम मैथ की बात करें तो ध्यान रखना होगा, मैथ जो है वो आपके 30 मार्क्स की पूछी जाएगी। और मैथ में से आपको करना क्या है, ये सभी टॉपिक्स आपके दिए हुए हैं, तो आप इस वीडियो को पॉज करके इन टॉपिक्स को लिख सकते हैं और इन्हीं टॉपिक्स को टॉपिक बाय टॉपिक आप कवर कर सकते हैं। इसके बाद आपकी जनरल इंटेलिजेंस और जो रीजनिंग है, यहाँ से भी आपके 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा वेटेज आपके ये दो सब्जेक्ट रखते हैं, तो इन दो सब्जेक्ट में आपकी काफ़ी अच्छी कमांड होनी चाहिए। अगर आपकी इन दो सब्जेक्ट में कमांड नहीं है तो आपको बनानी पड़ेगी। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं मैं इस तरीके से सीबीटी फर्स्ट कैसे भी करके इन दो सब्जेक्ट को छोड़ करके पास कर जाऊं, तो ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये सब्जेक्ट आपके आगे भी काम आएंगे। इसके बाद यहाँ पर जनरल अवेयरनेस। अब जनरल अवेयरनेस में जो टॉपिक यहाँ पर आपको दिए हुए हैं सिर्फ आपको वही टॉपिक करने हैं। यहाँ पर आपके 15 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से अगर आप देखें तो लगभग मैं यहाँ पर मान लेता हूँ कि 5 क्वेश्चन आपके करंट अफेयर के आते हैं। एग्जैक्ट 5 करंट अफेयर के नहीं आते हैं, लेकिन 3 से 5 के बीच आते हैं। और कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कि आपके करंट अफेयर से रिलेट भी करते हैं, तो अगर आप करंट अफेयर पढ़ेंगे तो उससे आपके क्वेश्चन रिलेटेड आ जाएंगे। तो सिर्फ आपको ये जनरल अवेयरनेस में जो टॉपिक दिए हुए हैं उन टॉपिक्स को ही कवर करना है। इसके अलावा आपको एक्स्ट्रा टॉपिक्स कवर करने की ज़रूरत नहीं होगी। जनरल साइंस की बात करें तो इसमें आपकी फिजिक्स होगी, केमिस्ट्री होगी, लाइफ साइंस होगी, जो कि आपका सीबीएसई या फिर एनसीईआरटी जो होती है उसकी नाइन्थ और टेंथ की जो एनसीईआरटी होती है वो ज़रूर आप अच्छे से कवर कर लें। उसको कवर करेंगे तो साइंस में भी आपकी टेंशन खत्म हो जाएगी।
अब यहाँ पर बात करते हैं कि आपको कौन सी बुक्स को फॉलो करना होगा। सब्जेक्ट के जो सिलेबस के जो टॉपिक्स हैं वो आपने देख ही लिए होंगे और वहाँ पर नोट भी कर सकते हैं आप। अब जो टॉपिक आपको पहले से बनते हैं उनको आप प्रैक्टिस कीजिएगा, जो टॉपिक आपको नहीं बनते हैं उनको किसी अच्छे टीचर से आप पढ़िएगा, उन टीचर से नोट्स बना लीजिएगा, उनको बार बार रिवाइज कीजिएगा, उस तरीके के क्वेश्चन को बार बार प्रैक्टिस कीजिएगा, तो आपसे वो टॉपिक भी बनने लगेंगे। इसके बाद आपको करना क्या है कि जब आप अपने जितने भी टॉपिक्स दिए हुए हैं उनको कवर करते चलिएगा, साथ ही साथ आपको इसमें प्रैक्टिस के लिए भी टाइम देना होगा। आप अगर ये सोचेंगे कि मेरे जो टॉपिक हैं, जो सिलेबस है वो पहले कवर हो जाए उसके बाद में मैं प्रैक्टिस करूं, तो ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा। ये गलती होगी आपकी और ये गलती हो सकता है कि आपको सीबीटी फर्स्ट में बहुत ज़्यादा भारी पड़ जाए। तो जिस प्रकार से आप अपने सिलेबस को कवर भी करते चलें, साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करते चलें। इसके लिए आप जो रेलवे के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उनको कवर करें। रेलवे के बहुत सारे एग्ज़ाम हुए हैं 2018 से लेकर के 2022 तक। एएलपी टेक का एग्ज़ाम हुआ है, RPF, JE, NTPC, group D. इसके अलावा DFCCIL के भी अभी 2018 में एग्ज़ाम हुए थे, 2021 में एग्ज़ाम हुए हैं। तो जो आपके नॉन टेक के सब्जेक्ट हैं उनको वहाँ से आप पिक कीजिएगा, उन क्वेश्चन को वहाँ से पिक कीजिएगा और उसको सॉल्व कीजिएगा, उसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आपका बेनिफिट होंगे। इसके अलावा आप रीजनिंग में रीजनिंग के टॉपिक भी मैंने आपको बता दिए हैं, उन टॉपिक्स को अच्छे से कवर कीजिएगा और सबसे ज़्यादा बेनिफिट होगा कि आप प्रीवियस ईयर को ज़्यादा फॉलो कीजिएगा। और रीजनिंग में प्रीवियस ईयर आपको जो नियरेस्ट एग्जाम हुए हैं, जैसे कि अभी हाल फिलहाल ग्रुप डी का एग्जाम हुआ है, इससे पहले DFCCIL का 2021 में एग्जाम हुआ है, उनको आप कवर कीजिएगा, क्योंकि रीजनिंग में थोड़ा सा अब चेंजेस आना शुरू हो गया है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें आती हैं कि अब आप वहाँ पर फंस सकते हैं, क्योंकि रीजनिंग जो है ना वो बन सभी से जाती है, लेकिन रीजनिंग बनाने के लिए जो अगर आप जो टाइम दिया हुआ है उस टाइम में बना लेते हैं तो ही आपका फ़ायदा होता है। तो इस तरीके से आपको रीजनिंग में अप्रोच रखनी होगी। इसके बाद अगर हम बात करें कि साइंस, तो साइंस के लिए तो यही है आपके लिए सबसे बढ़िया तरीका कि आप एनसीईआरटी की जो गवर्नमेंट की बुक आती हैं, नाइन्थ की ये बुक है, इसके अलावा टेंथ की ये वाली बुक है, इन दोनों को अच्छे से पढ़िएगा। इनके एग्जाम्पलर को जो होते हैं उनको आप सॉल्व कीजिएगा, इनके क्वेश्चन को देखिएगा, एज इट इज़ क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिए जाते हैं। तो ये सबसे बढ़िया तरीका होगा आपकी साइंस को कवर करने का। इसके अलावा जब आपकी साइंस थ्योरी से कवर हो जाए और चाहें तो आप बीच बीच में ही जो प्रीवियस ईयर रेलवे के एग्ज़ाम हुए हैं उनमें जो साइंस पूछी गई है उनको आप कवर कर सकते हैं, यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्या चीज़ें आपसे बन रही हैं, क्या चीज़ें आपसे नहीं बन रही हैं, उनको आप उस तरीके से एनालाइज करके सुधार सकते हैं। जनरल अवेयरनेस की बात करें तो आप जनरल अवेयरनेस के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ज़्यादा फोकस करें। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ज़्यादा फोकस करेंगे तो ही आपका ज़्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि वहाँ से आप समझ पाएंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्योंकि जनरल अवेयरनेस काफ़ी ज़्यादा वास्ट है, उसको पूरी तरीके से कवर करना सभी के हाथ में नहीं है, सब कुछ पॉसिबल यहाँ पर नहीं हो पाएगा। तो प्रीवियस ईयर करेंगे तो बहुत सारे टॉपिक्स आपको ऐसे मिलेंगे जो बिल्कुल कंपलसरी होंगे। उन टॉपिक्स को अगर आपने समझ लिया कि यही टॉपिक्स आपको करने हैं तो फिर आपका यहाँ पर जनरल अवेयरनेस जो है काफ़ी अच्छा स्कोर दे जाएगा और बाद में जो आपका सी बी टी टू एग्ज़ाम होगा उसमें भी हेल्प करेगा। तो इस प्रकार से प्रीवियस ईयर पे ज़्यादा फोकस करें जनरल अवेयरनेस के लिए, बाकी साइंस के लिए भी आप प्रीवियस ईयर और इसी प्रकार से मैथ, रीजनिंग और ये सब चीज़ें यहाँ से कवर करते हुए चलें। तो इसी प्रकार से हम आगे भी आपको वीडियो में अपडेट देते रहेंगे। आप अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर करना। So thank you for watching.